In this video you will get the solutions of exercise 2.1 R D Sharma. तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बेसिक, जो बेसिक है R D Sharma में, इस वीडियो में आप वन बाय वन इन सभी क्वेश्चंस को क्वेश्चन फोर तक आप सॉल्यूशन समझ सकते हैं और देख सकते हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए R D Sharma का क्वेश्चन वन का फर्स्ट पार्ट से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर करना क्या है, सिंप्लीफाई। सिंप्लीफाई करने का मतलब होता है कि इसको छोटे में लिखना और सिंपल कर देना। यहाँ पे कॉम्प्लेक्स में लिखा हुआ है तो कैसे करेंगे, जितने भी लॉज हैं इसके, R D Sharma में फोर लॉज दिया हुआ है, मैंने उसको एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, उसको आप जाकर देख सकते हैं समझना है तो। यहाँ पर चलिए हम उन फोर लॉज का यूज़ करके सिंप्लीफाई करेंगे। तो देखिए जब भी आपको ऐसे एक्सप्रेशन दिया हो तो सबसे देखिए कि नंबर इसमें है क्या, तो नंबर यहाँ पर है देखिए थ्री और फाइव, इन दोनों को एक साथ मल्टीप्लाई करेंगे और जो वेरिएबल्स होते हैं उनको एक साथ हम सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले थ्री और फाइव को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, मतलब नंबर्स को एक साथ। थ्री इंटू फाइव यहाँ पर लिख सकते हैं इन ब्रैकेट, और यहाँ पर हम देखिए टेन को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे ए टू the power four पर और b to the power three पर। टेन जो है डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा इन दोनों वेरिएबल्स पर, क्योंकि हम यहाँ पर रूल यूज करते हैं a to the a b whole to the power यदि एन रहता है तो हो जाता है a to the power n into b to the power n. तो इसी रूल का यूज करेंगे यहाँ पर, तो ये हो जाएगा a to the power four whole to the power ten b to the power three whole to the power ten into, यहाँ पे देखिए ए स्क्वायर है और यहाँ पर भी थ्री जो पावर है दोनों पर दिया हुआ है, तो इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो a square whole to the power three into b square whole to the power three, ठीक है। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट अभी हुआ है, अब यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि हम रूल यूज करेंगे a to the power m whole to the power n जब रहता है हो जाता है a to the power m n. Okay, तो this rule will be applied again. तो यहाँ देखिए थ्री फाइव फिफ्टीन हो गया यहाँ पर, तो इतना लिख देंगे। अब यहाँ पर ए टू दी पावर हो जाएगा आपका मल्टीप्लाई फोर इंटू टेन कितना हो जाएगा फोर्टी, डायरेक्टली फोर्टी लिख दीजिए। यहाँ हो जाएगा b to the power thirty. अब देखिए ए टू दी पावर फोर्टी और बी टू the power thirty के बीच में क्या है, मल्टीप्लाई है, मतलब डॉट लगा देते हैं, डॉट मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन। चलिए अब यहाँ पर है ए टू दी पावर टू और पावर में थ्री है, तो ये इसका यूज करेंगे इस रूल का, तो हो जाएगा a to the power six. Clear, बहुत सिंपल है। यहाँ पर देखिए और बी टू दी पावर हो जाएगा यहाँ पर टू थ्री जा सिक्स।
अब यहाँ पर देखिए वेरिएबल्स को देखिए कि कौन कौन वेरिएबल्स सेम है, मतलब किसका बेस इक्वल है। तो देखिए यहाँ पर a to the power forty है और यहाँ a to the power six है और यहाँ b to the power thirty है और b to the power six है। इन दोनों को एक साथ, माने b वाले को एक साथ और a वाले को एक साथ सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टीन इंटू, तो ये हो जाएगा a to the power forty into a to the power six को एक साथ लिख लेंगे और b to the power thirty into b to the power six को एक साथ लिख लेंगे। अब इन्हें हम एक रूल के साथ सॉल्व कर लेंगे। कौन सा लॉ है? First law, a to the power m into a to the power n, यदि बेस बेस बराबर रहता है तो ये हो जाता है a to the power m plus n, ठीक है। तो यहाँ पर वही यूज करेंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टीन और यहाँ हो जाएगा a to the power forty plus six, तो फोर्टी सिक्स, ठीक है। और यहाँ हो जाएगा b to the power thirty plus six, thirty six. This is your answer actually. Now the second part of first, two x to the power minus two y to the power three whole to the power यहाँ पर है थ्री। तो यहाँ पर सबसे पहले जो ये थ्री पावर है वह इन तीनों पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मतलब कि टू पर x to the power minus two पर भी हो जाएगा पावर थ्री और यहाँ भी हो जाएगा y to the power three. कौन सा ला यूज कर रहे हैं? देखिए यहाँ पर एक्स वाई जेड यदि ऐसा रहता है और whole to the power m है तो इसका ऐसा हो जाएगा x to the power m y to the power m and z to the power n, माने जितने भी अंदर वेरिएबल्स होते हैं या फिर कोई नंबर होता है उन सभी पर ये एम पावर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो यहाँ भी वही करेंगे, तो इक्वल टू हो जाएगा two to the power three into x to the power जो माइनस टू है उस पर हो जाएगा power three, y to the power three है यहाँ पर तो उस पावर हो जाएगा थ्री। फाइनली मिल जाएगा सॉल्व करने पर, यहाँ पे हो जाएगा एट और यहाँ पे देखिए x to the power minus two into three करेंगे, है ना। X to the power यदि m है whole to the power n है तो हो जाएगा x to the power m n, तो हो जाएगा x to the power minus six, minus two into three क्या होता है minus six, y to the power three three nine. तो यहाँ पर जो माइनस है उसको पॉजिटिव कर सकते हैं। कैसे पॉजिटिव करेंगे? तो हम जानते हैं कि एक रूल है, ए टू दी पावर यदि रहेगा माइनस एन तो इसको लिखते हैं हम लोग one upon a to the power n, मतलब प्लस करने के लिए, यहाँ माइनस को प्लस करने के लिए हम ये रूल यूज करते हैं। तो यहाँ भी वही करेंगे, तो ये हो जाएगा एट और इसके लिए हम लिख देंगे नीचे x to the power six plus में आ गया और y to the power nine तो पॉजिटिव है तो हम इसको ऊपर ही लिखेंगे, तो ये हो जाएगा y to the power nine. तो this will be your answer for this part. Okay, Now third part of question one, four into ten to the power seven multiplied by six into ten to the power minus five whole upon eight into ten to the power four. तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले न्यूमरेटर में सिंप्लीफाई करेंगे, फिर हम डिनोमिनेटर को सिंप्लीफाई करेंगे। यहाँ पर देखिए इसमें पावर नहीं है यहाँ पर, और यहाँ भी इसमें पावर यहाँ पर नहीं है। तो करना क्या है, बस ये फोर और सिक्स को एक साथ मल्टीप्लाई करेंगे। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर टेन और इस टेन का बेस, मतलब यहाँ पर जो पावर दिया हुआ है, यहाँ पावर दिया हुआ है, ये टेन जो है बेस जो है बराबर है, तो बेस वाले को एक साथ सिंप्लीफाई करते हैं। तो यहाँ देखिए फोर और सिक्स को एक साथ लिखेंगे तो ये हो जाएगा फोर इंटू सिक्स, और यहाँ पर जो बेस जिनका इक्वल है उनको एक साथ लिखेंगे, ten to seven into ten to the power minus five. और नीचे कुछ नहीं करना है, हमें वैसे ही रखे रहना है फिलहाल में। अब यहाँ पर यहाँ पर देखिए ये या तो यहाँ से ऊपर नीचे कैंसिल आउट कर सकते हैं तो सिंपल हो जाएगा, फोर वन जा फोर, यहाँ हो जाएगा फोर टू जा एट, टू वन जा टू और टू थ्री जा सिक्स। तो केवल हमें थ्री बचा यहाँ पर, तो हम थ्री लिख लेंगे। और यहाँ पर देखिए ten to the power seven और माइनस फाइव, तो यहाँ पर ऐड करना होगा क्योंकि हम यूज़ करेंगे a to the power n into a to the power, ऐसे रहता है, बेस इक्वल रहता है तो a to the power m plus n कर देते हैं, तो वही यहाँ पर करेंगे। तो ये हो जाएगा three into ten to the power seven minus seven plus minus five. तो एक्चुअली ये सेवन माइनस फाइव ही होगा क्योंकि प्लस माइनस माइनस हो जाता है, और ये होल अपान यहाँ पर तो कुछ नहीं बचा, वन बचा है, तो टेन टू द पावर केवल फोर बचा है। अब इसके आगे करना होगा तो देखिए थ्री इंटू यहाँ माइनस कर देंगे तो मिलेगा हमें ten to the power seven minus five is two whole upon ten to the power four. अब देखिए यहाँ पर इन दो नंबर्स को देखिए, जब भी ऐसे रहता है जैसे ए टू द पावर यदि रहेगा आपका m upon a to the power n, तो ये माइनस हो जाता है, सब्ट्रैक्ट हो जाता है, third law right, a to the power m minus n ऐसा हो जाएगा। तो यहाँ पर यूज करेंगे तो होगा three into ten to the power two minus four, okay, और ये इक्वल टू हो जाएगा three into ten to the power minus two. अब यहाँ पर इसको या तो यही आंसर होगा या हम इसको प्लस कर लेंगे, जो निगेटिव है उसको हम प्लस में लिख सकते हैं, तो इसको लिख सकते हैं three upon ten to the power two, ये थ्री अपान हंड्रेड लिख सकते हैं या डिवाइड करके जीरो पॉइंट जीरो थ्री भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आंसर हमारा ये भी हो सकता है, ये करेक्ट है, okay, this is your answer. Now fourth part of question one, देखिए यहाँ पर न्यूमरेटर में पहले हम सॉल्व करेंगे, तो जो नंबर्स हैं जैसे फोर है और माइनस फाइव, इनको एक साथ मल्टीप्लाई कर लेंगे तो मिलेगा हमें फोर इंटू माइनस फाइव और देखिए यहाँ वेरिएबल्स, यहाँ पर ए वेरिएबल है और यहाँ ए है, दोनों का बेस मतलब इक्वल है, तो हम लिख देंगे a to the power one plus one. और बी का देखिए पावर यहाँ पर टू है और यहाँ बी का पावर थ्री है, तो दोनों को एक साथ लिखेंगे और इनको ऐड कर देंगे तो b plus b to the power मिल जाएगा टू प्लस थ्री। और होल अपान नीचे तो ठीक वैसे ही रखेंगे, कुछ करना नहीं है यहाँ पर। अब ध्यान से समझिएगा, यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे माइनस ट्वेंटी, ए का पावर यहाँ पर वन प्लस वन टू हो जाएगा और बी का पावर हो जाएगा five whole upon ten a square b square. देखिए यहाँ पर ये कैंसिल आउट कर लेंगे तो टेन वन जा टेन, टेन टू जा तो माइनस टू बचेगा, आपको माइनस टू मिल गया। यहाँ पर देखिए ए स्क्वायर और ए स्क्वायर दोनों का पावर सेम है तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। कैंसिल आउट होने का मतलब यही है कि a to the power two minus two हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर पावर्स अलग अलग हैं तो माइनस कर लेंगे, तो b to the power five minus two, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा minus two into b to the power three. This will be your answer, minus two b to fifth part of question one. ध्यान दीजिएगा यहाँ पर देखिए x square y square whole upon a square b cube और इसका पूरा होल पावर में एन दिया हुआ है। तो इसका मतलब हम यहाँ पर यूज करेंगे पहले पहले a upon b whole to the power n का फार्मूला, जो कि ये एन जो है न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, मतलब a to the power n upon b to the power n हो जाता है। तो इसी कंसेप्ट का यहाँ पर यूज करेंगे सबसे पहले। चलिए इसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा x square y square whole to the power n, है ना, एन जो है न्यूमरेटर में डिस्ट्रीब्यूट हो गया अपान, अब ये डिनोमिनेटर में होगा तो a to the power two b cube whole to the power n, ऐसा हो जाएगा। अब यहाँ देखिए, अब यहाँ पर यूज करेंगे ये formula a b whole to the power यदि एम रहेगा तो हो जाता है a to the power m into b to the power n. Okay, तो ये दोनों पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो यहाँ पर भी जो एन है वो दोनों पर एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर दोनों पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो क्या मिलेगा, x to the power two whole to the power n into y to the power two whole to the power n. Okay, whole upon, यहाँ भी देखिए जो एन पावर है वो ए स्क्वायर और बी क्यूब पर दोनों पर अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो a square whole to the power n into b cube whole to the power n. अब जब यहाँ पर ऐसा हो गया तो अब एक फार्मूला ये भी होता है a to the power m रहेगा और पावर एन रहेगा तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं a to the power m into n. तो यहाँ भी वही करेंगे, टू इंटू एन हो जाएगा तो मिल जाएगा हमें x to the power two n into y to the power, देखिए यहाँ पे टू इंटू एन मतलब कि टू एन होल अपान यहाँ पे हो जाएगा a to the power two n into b to the power three n. अब इसके बाद हम कुछ कर नहीं पाएंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पर वेरिएबल x है और यहाँ y है और नीचे एकदम टोटली अलग वेरिएबल्स हैं, मतलब a है और b है, तो यहाँ पर ऊपर नीचे हम सॉल्व कुछ नहीं कर पाएंगे। तो this will be your final answer. Sixth part of question one, ध्यान दीजिएगा, a to the power three n minus nine whole to the power six whole upon a to the power two n minus four. तो यहाँ पर हम न्यूमरेटर में पहले सिंप्लीफाई कर लेंगे, फिर इन दोनों को करेंगे क्योंकि बेस बराबर है ए और ए। ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखिए फॉर्मूला लगाएंगे this a to the power यदि m रहता है होल टू the power n रहता है तो हो जाता है a to the power m into n, multiply कर लीजिएगा। तो यहाँ पर करेंगे a to the power three n minus nine एक ब्रैकेट में, और इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा सिक्स से होल अपान, यहाँ पर तो कुछ मल्टीप्लाई करना नहीं है तो a to the power two n minus four ऐसे ही लिख देंगे। अब यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा हमें a to the power three n minus three n में मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से और माइनस नाइन में भी सिक्स से होगा, तो सिक्स थ्री जा एटीन एन माइनस नाइन सिक्स जा fifty four whole upon a to the power two n minus four. अब यहाँ पर जो फार्मूला यूज करेंगे वो होगा a to the power m upon a to the power n equal to हो जाता है a to the power m minus n. तो अब माइनस कर देंगे यहाँ पर, तो ये ये जो ए के पावर जो पूरा कंप्लीट जो पावर है वो पूरी तरह से माइनस हो जाएगा इस पूरे पावर से। तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ये ए जो है सिंगल हो जाता है, तो यहाँ पर देंगे ए टू the power, ये पूरा लिखेंगे पहले, है ना, न्यूमरेटर वाला जो पावर होता है सबसे पहले उसको लिखिएगा हमेशा। तो eighteen n minus fifty four minus, और माइनस करना है तो माइनस करना है तो ब्रैकेट में बनाइएगा, इसको ब्रैकेट में जरूर लिखिएगा नहीं तो मिस्टेक होने का चांस पूरा रहेगा। फोर ब्रैकेट में इसलिए लिखा जा रहा है क्योंकि इसमें दो टर्म्स हैं। अब हो जाएगा ए टू द पावर यहाँ पर eighteen n minus fifty four, यहाँ पर माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे दोनों में तो मिलेगा माइनस टू एन यहाँ पर, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो मिलेगा यहाँ पर प्लस फोर। ओके, तो मतलब अब यहाँ सिंप्लीफाई करेंगे, देखिए एटीन एन और टू एन ये लाइक टर्म्स हैं, तो लाइक टर्म्स हैं तो सिंप्लीफाई हो जाएंगे। ए टू द पावर ये हो जाएगा सिक्सटीन एन, क्योंकि एटीन एन में से टू एन माइनस किया हमने तो सिक्सटीन एन माइनस, देखिए फिफ्टी फोर माइनस में है और ये प्लस में है तो माइनस हो जाएगा इसमें से फिफ्टी फोर में से और मिलेगा फिफ्टी, मतलब कि ए टू द पावर आ गया sixteen n minus fifty. This will be your answer. This is a simplified first part of question two. If a is equal to three and b is equal to minus two, find the value of a to the power a plus b to the power b. तो क्या करना है, देखिए a का वैल्यू दिया हुआ है थ्री है और b का वैल्यू दिया है माइनस टू, बस इसमें पुट कर देना है और सिंप्लीफाई कर देना है और सॉल्व करने के बाद वैल्यू फाइंड कर लेनी है। चलिए यहाँ पर सॉल्व करते हैं।
यहाँ पर ए की वैल्यू रखेंगे तो मिलेगा थ्री टू दी पावर, यहाँ देखिए ए है तो यहाँ भी थ्री लिखेंगे तो three to the power three plus b की वैल्यू यहाँ देखिए माइनस टू है तो यहाँ लिखेंगे बी के बी के प्लेस पर minus two whole to the power, power में बी लिखना है मतलब माइनस टू ही लिखिए। अब इसको सॉल्व करना है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। थ्री टू the power three हो जाएगा क्या, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री इंटू थ्री इंटू थ्री ऐसे हो जाता है यदि पॉजिटिव इंटीग्रल रहता है तो। और यदि निगेटिव होता है, देखिए यहाँ पर निगेटिव है, माइनस टू का पावर यहाँ पर क्या है, पावर यहाँ पर निगेटिव है, तो पावर यदि निगेटिव रहता है तो इसको सॉल्व करने का तरीका होता है कि वन अपान पहले हम इसको पॉजिटिव कर लेते हैं, मतलब कि minus two to the power हो जाएगा टू, यहाँ पर निगेटिव था यहाँ पर पॉजिटिव हो गया। सबसे पहले आप यही करेंगे, याद रखिए। अब ऐसा करने के बाद तो यहाँ पर तो मल्टीप्लाई कर लेंगे, थ्री थ्री जा नाइन है, थ्री जा ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, प्लस यहाँ पर अब डिनोमिनेटर में जब पावर प्लस में आ गया तो हम जैसा यहाँ पे कर रहे थे, यहाँ पर पावर प्लस में था तो मल्टीप्लाई कर रहे थे, तो यहाँ भी वही काम करेंगे, मतलब कि माइनस टू को दो बार मल्टीप्लाई कर देंगे, minus two into minus two. अब क्या मिलेगा, ट्वेंटी सेवन प्लस वन अपान, यहाँ देखिए माइनस और माइनस मल्टीप्लाई होगा तो प्लस हो जाएगा, और टू टू जा फोर मिलेगा केवल, तो ये हो गया फोर। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो अपान वन एलसीएम ले लेंगे और यहाँ पे मिलेगा एलसीएम फोर, वन फोर जा फोर, फोर ट्वेंटी सेवन जा वन हंड्रेड एट मिलेगा, प्लस फोर से डिवाइड करेंगे फोर वन जा फोर और यहाँ पे हो जाएगा वन, मतलब हो जाएगा one zero nine upon four. तो this is the answer for the part one. Now second part of question two, value दिया हुआ है और यहाँ पर ए की वैल्यू और बी की वैल्यू पुट करेंगे और सिंप्लीफाई करेंगे। चलिए सिंप्लीफाई करते हैं। ए टू दी पावर मतलब कि थ्री टू दी पावर, अब बी रख देंगे यहाँ पर मतलब माइनस टू प्लस बी यहाँ पर है माइनस टू और इसका पावर रखेंगे थ्री। अब यहाँ सिंप्लीफाई करना है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर निगेटिव पावर यदि रहेगा मतलब निगेटिव इंटीग्रल पावर रहता है तो सॉल्व करने का तरीका होता है वन अपान, पहले इसको पॉजिटिव कर लेते हैं मतलब थ्री टू दी पावर हो जाएगा टू प्लस, देखिए यहाँ निगेटिव था तो पॉजिटिव हो गया, plus minus two to the power three का सॉल्व करने का तरीका तो आपको पता ही है, यदि पॉजिटिव रहेगा तो थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर देंगे जो भी इसके अंदर रहेगा, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना मिल जाएगा। इसको सॉल्व कर लीजिए, मिलेगा आपको वन अपान नाइन प्लस, यहाँ मल्टीप्लाई कर लीजिए, देखिए यहाँ पर निगेटिव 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 ये थ्री टाइम्स हैं तो निगेटिव ही रहेगा तो माइनस रहेगा ही, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, मतलब यहाँ पर देखिए निगेटिव निगेटिव जो रहता है तो आप देखिए कि ऑड टाइम्स आ रहा है कि इवन टाइम्स आ रहा है। यदि ऑड टाइम्स आएगा तो निगेटिव रहेगा यहाँ पर, और यदि ये इवन टाइम्स मल्टीप्लाई हो रहा है तो समझ लीजिए पॉजिटिव हो जाएगा। तो यहाँ पर इतना आ गया। अब इसको लिखेंगे one upon nine plus minus multiply होगा तो ये हो जाएगा माइनस और ये हो जाएगा एट। अब यहाँ पर सिंप्लीफाई कर लेंगे तो वन माइनस नाइन एट जा सेवेंटी टू अपान nine, और यहाँ सॉल्व करेंगे तो one minus seventy two is minus seventy one upon nine. तो this will be your answer. Third part of question two, A plus B whole to the power A B है, यहाँ भी वैल्यू पुट करिए और वैल्यू फाइंड हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ए की वैल्यू है थ्री प्लस बी की वैल्यू है माइनस टू और होल पावर है ए इंटू बी, तो यहाँ पर थ्री, ए की वैल्यू हो जाएगी थ्री इंटू माइनस टू। अब यहाँ सिंप्लीफाई करिए, देखिए ध्यान दीजिएगा प्लस और माइनस को मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर तो ये माइनस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा three minus two whole to the power, यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ थ्री का पावर, थ्री का जो साइन है प्लस है और यहाँ माइनस है, तो ये हो जाएगा minus six, three minus two हो जाएगा वन और वन टू दी पावर होगा माइनस सिक्स। तो आप जानते हैं वन जो नंबर होता है उसके ऊपर उसके पावर में कुछ भी रख दीजिए, यहाँ तक कि जीरो भी रख देंगे, या फिर वन के पावर में आप माइनस एट रखिए या फिर वन के पावर में आप सिक्स रखिए, इन सबका वैल्यू जो है वन ही होता है। तो इसकी वैल्यू आप पता ही आपको कि क्या होगा, वन होगा। This will be your answer. First part of question three, if a x y a b are positive real numbers, prove that this much is equal to one, means x to the power a upon x to the power b whole to the power c multiplied by x to the power b upon x to the power c whole to the power a multiplied by x to the power c upon x to the power a whole to the power b। इसको सिंप्लीफाई करने के बाद इक्वल टू वन आना चाहिए, ऐसा प्रूव करना है। तो ऐसे क्वेश्चंस में सबसे पहले टेकिंग एल एच एस, मतलब ये लेफ्ट हैंड साइड है तो हम ले लेंगे टेकिंग एल एच एस। देखिए हमने एल एच एस को यहाँ पर लिख लिया है, अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे और सिंप्लीफाई करने के बाद वन यदि हम ला दें तो प्रूफ हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर हम कैसे करेंगे सिंप्लीफाई, यहाँ पर देखिए ये whole to the power c है, तो इस सी को हम न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो क्या हो जाएगा, हम फॉर्मूला लगाएंगे ये वाला a to the power a upon b whole to the power यदि एम रहता है तो ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है पावर न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में। यही हम यहाँ पर रूल यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा, x to the power a whole to the power c upon x to the power b whole to the power c. Okay, c दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो गया, इनटू यहाँ भी वही काम करेंगे क्योंकि whole to the power a है, ए जो है वो दोनों न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, तो x to the power b whole to the power a upon x to the power c whole to the power a multiplied by यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा x to the power c whole to the power b upon x to the power a whole to the power b।
अब यहाँ पर, अब देखिए यहाँ पर जो न्यूमरेटर में देखिए ध्यान से x to the power a है, फिर whole to the power c है। इसका मतलब कि यहाँ पर हम फार्मूला यूज करेंगे x to the power m whole to the power n रहता है, तो मल्टीप्लाई कर देते हैं m into N से। तो यहाँ पर सब में न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में सब में यही यूज करेंगे। तो क्या हो जाएगा, हमें मिल जाएगा x to the power a into c, मतलब कि x to the power a c upon यहाँ हो जाएगा x to the power b c multiplied by यहाँ भी x to the power b a या फिर ए बी, बी ए और ए बी में कोई फर्क नहीं है। यहाँ देखिए x to the power c a into यहाँ भी वैसे करेंगे x to the power हो जाएगा c b upon x to the power a b. Clear. अब क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर देखिए बेस और बेस बराबर है, पावर अलग अलग है, तो हम फॉर्मूला यूज करेंगे x to the power m upon x to the power n. देखिए जब बेस बराबर हो, मतलब x x बराबर है यहाँ पर, तो पावर्स को क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, x to the power m minus n कर देंगे। तो यहाँ हम वही काम करेंगे, तो देखते हैं क्या मिलता है। Is equal to यहाँ पर हो जाएगा x to the power a c में से माइनस कर देंगे बी सी, ठीक है, इंटू यहाँ भी x to the power में b a minus c a कर देंगे, इंटू यहाँ भी माइनस करेंगे तो x to the power हो जाएगा c b minus a b. अब यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर बेस बराबर है x, x और x, तो इसके पावर्स को ऐड कर देंगे, यही तो करना होता है। तो सिंपली यहाँ पर पावर्स को ऐड करिए, तो x to the power हो जाएगा a c minus b c plus b a minus c a. अब इतना लिखने के बाद अब आप एक बात ध्यान दीजिए, थोड़ा सा ध्यान से देखिए, यहाँ पर ए सी और सी ए ये दोनों के दोनों सेम टर्म है, मतलब कि ए इंटू सी करें या सी इंटू ए करें, बात सेम है, मतलब कि ए सी बराबर सी ए होगा, सिमिलरली ए बी बराबर बी ए भी होगा, और सिमिलरली बी सी बराबर सी बी भी होगा। ऐसा होता है, ठीक है। किसी भी दो रियल नंबर को मल्टीप्लाई करिए, लेफ्ट साइड ट्रांसपोज करके, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो यहाँ पर हम ए सी यहाँ पॉजिटिव में है और सी ए निगेटिव में है, तो दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। बी सी यहाँ देखिए निगेटिव में है और सी बी यहाँ पॉजिटिव में है, तो ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, क्योंकि इक्वल है दोनों, तो निगेटिव अपोजिट साइन है तो कैंसिल आउट हो जाएगा। बी ए यहाँ पर पॉजिटिव है, यहाँ पर ए बी निगेटिव है, तो कैंसिल आउट हो जाएगा। मतलब एक्स टू the power क्या मिला, जीरो। यदि, यदि x to the power zero मिल रहा है तो ये क्या बता रहा है, x to the power zero value क्या होती है, वन होती है। तो हमने ला तो दिया राइट हैंड साइड, हमें लाना था इतना is equal to one, तो we have got this, तो लिख सकते हैं is equal to R H S, और लिख सकते हैं कि हेंस प्रूव्ड।
क्वेश्चन नंबर थ्री का सेकेंड पार्ट ध्यान दीजिएगा, one upon one plus x to the power a minus b plus one upon one plus x to the power b minus a is equal to one prove करना है। तो यहाँ भी हम करेंगे टेकिंग एल एच एस। यहाँ पर जो x to the power a minus b है इसी को हम लिखेंगे कुछ अलग तरीके से। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ए टू दी पावर यदि रहता है m upon a to the power n तो आप क्या करते हो, a to the power m minus n करते हो। यदि ऐसा पहले से दिया रहे तो आप ऐसा भी तो लिख सकते हो, ऐसा भी तो लिख सक, लिखा जा सकता है, मतलब इसको ब्रेक कर देंगे तो ऐसा बनेगा हमें। तो यहाँ पर हम ऐसा ही लिखना चाहते हैं, और क्यों लिखना चाहते हैं अभी पता चल जाएगा। One plus x to the power हो जाएगा यहाँ पर a upon x to the power हो जाएगा बी, ठीक है। न्यूमरेटर में रहेगा यहाँ पर पहला वाला exponent x to the power a और यहाँ पर डिनोमिनेटर में बी रहेगा, प्लस सिमिलरली यहाँ भी कर देंगे, हो जाएगा x to the power b upon x to the power a. अब इसके आगे क्या करना है ध्यान समझिएगा। वन अपान, देखिए यहाँ पर, यहाँ पे जो वन है यदि हम एक्स यहाँ पर सॉल्व करेंगे अपान वन लेकर एलसीएम लेकर के तो क्या मिलेगा, यहाँ होल आ जाएगा x to the power b, ठीक है, और वन से डिवाइड करेंगे x to the power b में तो x to the power b ही आएगा, और मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ पर वन में तो हो जाएगा यहाँ पर x to the power b plus x to the power b से डिवाइड करेंगे इधर तो वन आ जाएगा, one into this x to the power a, ठीक है, प्लस यहाँ भी हम सिंप्लीफाई करेंगे इसको, मतलब यहाँ पर एलसीएम लेना है अपन वन वन और x to the power a का एलसीएम लेना है और सॉल्व करना है। यहाँ पर आएगा वन अपान और ये हो जाएगा एलसीएम इसका x to the power a, और वन से डिवाइड करेंगे x to the power a में तो वही आएगा, और यहाँ पर हो जाएगा x to the power a multiply करने पर वन में plus x to the power a से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, और वन से मल्टीप्लाई करेंगे x to the power b में तो वही रहेगा x to the power b ही। तो हमें ऐसा मिल गया। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको देखेंगे तो मिलेगा हमें, देखिए x to the power b चला जाएगा ऊपर न्यूमरेटर में, ठीक है, और इसको लिखा जा सकता है हमारा इस तरीके से x to the power b upon ये जो बीच वाला रहेगा वो तो वैसे ही रह जाएगा x to the power b plus x to the power a plus, और यहाँ पर x to the power a चला जाएगा न्यूमरेटर में तो मिल जाएगा x to the power a upon यहाँ हो जाएगा x to the power a plus x to the power b।
ऐसा हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान देने की बात है कि ये दोनों जो डिनोमिनेटर में दिया हुआ है ये दोनों सेम है, मतलब आप a plus B करो या b plus ए करो, दोनों बातें सेम है, ठीक है। किसी भी दो रियल नंबर्स को ऐड करते हैं आप, क्योंकि ये दोनों a और b क्या है, पॉजिटिव रियल नंबर्स हैं, तो ये पूरा का पूरा जो है पॉजिटिव रियल नंबर हो गया। तो पॉजिटिव रियल नंबर्स को हम ऐसे करके कम्यूटेटिव लॉ फॉलो होता है, तो कम्यूटेटिव लॉ यहाँ फॉलो होता है, तो ये दोनों बराबर हो गए, मतलब x to the power b plus x to the power a ये पूरा इक्वल है x to the power a plus x to the power b के, मतलब इन दोनों का जो एलसीएम होगा, इन दोनों का जो एलसीएम होगा वो यही होगा, मतलब x to the power a plus x to the power b, दोनों यदि सेम टर्म्स आते हैं डिनोमिनेटर में तो वही एलसीएम हो जाता है। फिर अभी यदि इससे डिवाइड करेंगे इसमें तो वन आएगा, वन इंटू this करेंगे तो x to the power b ही आ जाएगा, प्लस अब इससे डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, वन इंटू this आ जाएगा x to the power a. अब देखिए यहाँ पर न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में सेम टर्म आ गए, ये दोनों के दोनों क्या है, सेम है, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा और मिलेगा आपको वन। और यही तो प्रूव करना था, equal to R H S लिख देंगे, hence proved. Question number four, solve the following equations for x. तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो इक्वेशंस यहाँ पर सॉल्व करना है और एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, तो सबसे पहले थोड़ा सा शॉर्ट में समझ लेते हैं कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट क्या कहता है, ध्यान समझिएगा। ए टू दी पावर यदि एम है और इक्वल में a to the power n है, तो यहाँ पर यदि हम देखेंगे कि बेस यहाँ पर ए और यहाँ भी ए है, बेस दोनों बराबर है, तो पावर भी बराबर हो जाता है। It means it is equal to m is equal to n हो जाएगा। यदि ऐसा होगा तो ऐसा होगा, बेस बराबर होना चाहिए। यदि बेस बराबर नहीं होगा तो पावर्स को आप इक्वल नहीं कर पाओगे। लेकिन इसके साथ साथ एक और है, x to the power यदि लेट सपोज m है और इक्वल टू यहाँ पर y to the power m है, मतलब दोनों तरफ पावर्स सेम है, तो हमारा बेस भी इक्वल होना चाहिए। तो यहाँ पर it implies ये हो जाएगा x equal to Y. तो यही दोनों कॉन्सेप्ट का यूज हम करेंगे इन इक्वेशंस को सॉल्व करने में। चलिए सॉल्व करते हैं और वहां पर ऐसे प्रिंसिपल्स को यूज करते हैं। यहाँ पर है से to the seven to the power two x plus three equal to one. तो यहाँ पर दोनों तरफ देखेंगे कि बेस का पावर, बेस जो है इक्वल है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए बेस इक्वल नहीं है, तो हमें बेस इक्वल करने का सोचना पड़ेगा, मतलब इधर भी हमें seven to the power something लाना पड़ेगा। तो यहाँ पर तो वन है, तो वन को हम क्या करें, देखिए seven to the power zero की वैल्यू भी होती है वन, है कि नहीं, मतलब किसी भी नंबर के पावर में यदि जीरो लिख देंगे तो वन होगा। तो क्यों ना हम seven to the power zero equal to one इस वैल्यू का यूज करें यहाँ पर। तो इस वन के जगह पर seven to the power zero लिख सकते हैं। तो we will write it implies seven to the power two x plus three is equal to seven to the power zero. यहाँ पर आप देखिए बेस बराबर हो गया, मतलब सेवन यहाँ पर है और यहाँ सेवन है, ये दोनों बेस बराबर हैं, इसलिए पावर इक्वल हो जाएगा। It implies two x plus three is equal to zero, ठीक है। It implies, यहाँ पर आप जानते हैं कैसे सॉल्व करना है, two x equal to three को ट्रांसपोज करिए तो मिलेगा माइनस थ्री। It implies अब यहाँ से हो जाएगा x equal to minus three upon two, तो this will be the value of x in this case. Second part of question four, two to the power x plus one is equal to four to the power x minus three. देखिए यहाँ पर बेस इक्वल नहीं है तो बेस को इक्वल करने के बारे में सोचना होगा। तो फोर को हम लिख सकते हैं two the two to the power two, तो यहाँ पर बेस इक्वल हो जाएगा यहाँ टू टू। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले it implies two to the power x plus one equal to लिखेंगे two to the power two four के प्लेस पर, और होल टू दी पावर जो था उसको ऐसे ही लिखे रहिए एक्स माइनस थ्री। तो अब यहाँ पर थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो two to the power x plus one is equal to, यहाँ पर ध्यान दीजिए यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे, फार्मूला जो हमारा होता है a to the power m whole to the power n रहता है, तो a to the power m into n हो जाता है, तो यहाँ भी वही करेंगे, मिल जाएगा टू टू दी पावर और two into x minus three, तो टू से एक्स माइनस थ्री में मल्टीप्लाई कर देंगे। अब यहाँ ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जो टू है बेस वो दोनों तरफ बराबर हो चुका है। यदि इक्वल हो जाएगा बेस तो हम डायरेक्टली पावर्स को भी इक्वेट कर सकते हैं। इसका मतलब कि x plus one will be equal to two times x minus three. अब यहाँ सॉल्व कर लेंगे, solving this we will get x plus one is equal to, multiply कर लीजिए तो मिलेगा हमें two x minus two into three six, और ये वेरिएबल्स को एक साथ करेंगे तो मिलेगा हमें x minus two x, two x को ट्रांसपोज कर देंगे लेफ्ट साइड में, इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा माइनस सिक्स, और ये प्लस वन को ट्रांसपोज करिए तो minus one, and after that we will get minus x is equal to यहाँ पे मिल जाएगा माइनस सेवन, और ये दोनों तरफ का माइनस माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा because we can multiply by minus one, हमें मिल जाएगा x is equal to seven. This will be the answer for this part. Third part of question four, two to the power five x plus three is equal to eight to the power x plus three. तो यहाँ पर हमें एट को two to the power something लिखना पड़ेगा, तो two to the power three is equal to eight होता है, यहाँ पर यूज करेंगे वही। It implies two to the power five x plus three is equal to, यहाँ पर हो जाएगा two to the power three, eight के जगह पर लिखेंगे two to the power three whole to the power जो एक्स प्लस थ्री है वह तो रहेगा ही रहेगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर अभी सॉल्व करेंगे तो ये हम लिखा two to the power five x plus three. यहाँ पर सॉल्व करेंगे टू टू दी पावर यदि एम रहेगा whole to the power n रहेगा तो क्या करते हैं two to the power m into n, यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे तो टू टू दी पावर हो जाएगा three times x plus three. अब देखिए यहाँ पर बेस बराबर हो गया, यहाँ पर टू है और ये आपका टू है। बेस इक्वल होने पर हमें इनको पावर्स को इक्वेट कर देना चाहिए क्योंकि तभी ये सही होगा। Five x plus three is equal to हो जाएगा थ्री टाइम्स एक्स प्लस थ्री। अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे और वेरिएबल्स को एक साथ कर लेंगे। और कांस्टेंट को एक साथ कर लेंगे तो यहाँ मिल जाएगा हमें five x minus two x is three x is two x and यहाँ पर हो जाएगा nine minus three is six, so it implies हमें मिल जाएगा x is equal to six upon two, two one जा टू, टू थ्री जा सिक्स, मीन्स हमें वैल्यू मिल गई एक्स की थ्री। तो this is the answer for this part. Now fourth part of question four, यहाँ पर दिया है four to the power two x is equal to one upon thirty two. दोनों तरफ हम सोचेंगे कि बेस कैसे इक्वल हो जाए, तो यहाँ पर फोर है तो फोर को हम लिखा लिखेंगे two to the power two, और यहाँ थर्टी टू है तो थर्टी टू को फैक्टराइज करके देखेंगे कि टू के पावर में क्या आ रहा है। थर्टी टू को फैक्टराइज करेंगे तो मिलेगा two into two into two into two into two, five times मिलेगा two, means two to the power five. तो यहाँ पर यूज कर लेंगे तो यहाँ मिलेगा देखिए two to the power two whole to the power two x is equal to, यहाँ पर होगा one upon two to the power five. देखिए अब यहाँ पर हम लोग पढ़े हैं कि ए टू दी पावर यदि एम रहेगा माइनस में तो ये हो जाता है one upon a to the power m, और यदि ऐसा रहेगा तो ऐसा भी तो हो सकता है। तो यहाँ पर one upon two to the power five ऐसा दिया हुआ है तो हम ऐसा कर लेंगे, मतलब निगेटिव कर लेंगे इसको। तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा, यहाँ पर देखिए मल्टीप्लाई कर लेंगे इसको क्योंकि two to the power m into n के फॉर्म में है, तो टू टू दी पावर हो जाएगा टू टू ज़ा फोर एक्स, तो ये हो जाएगा four x is equal to, यहाँ पर यदि हम ऐसा लिखेंगे तो मिलेगा हमें two to the power minus five. अब आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर बेस दोनों का इक्वल हो गया है। यदि बेस इक्वल हो गया तो हम पावर्स को इक्वेट कर सकते हैं, मतलब four x equal to minus five, it implies x is equal to minus five upon four. So this is your answer for this part. Fifth part of question 4, two to the power three x minus seven is equal to two hundred fifty six. तो हम पहले टू फिफ्टी सिक्स को फैक्टराइज करेंगे और देखेंगे कि टू टू दी पावर में क्या आ रहा है। तो हम यहाँ फैक्टराइज किए हैं और टू जो है एट टाइम्स आ रहा है, तो यहाँ पर हम उसका पावर में यूज कर लेंगे। टू टू दी पावर ये होगा three x minus seven is equal to two to the power eight, ठीक है, इस नंबर को। तो यहाँ पर आपने बेस बराबर कर लिया, तो बेस यदि बराबर हो गया तो पावर्स इक्वल होने चाहिए, मतलब three x minus seven is equal to eight होना ही चाहिए। इट इम्प्लाइज यहाँ से मिल जाएगा three x equal to seven, इधर राइट साइड में ट्रांसपोज करके ऐड कर लेंगे, यहाँ मिल जाएगा x equal to fifteen upon three, three one जा थ्री और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो मिल जाएगा हमें x equal to five. This is the answer for this part. तो हमने सॉल्व कर लिया question 1, 2, 3 एंड 4। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा। इसके आगे वाले क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे इसके नेक्स्ट वीडियो में, तो उसको भी आप जरूर देखिएगा। यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो आप कुछ कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, और यदि कोई भी डाउट होता है तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में बताइए मुझे, I will improve on that. और यदि किसी एक्सरसाइज का सोल्यूशन चाहिए तो बिल्कुल आप बेझिझक आप लिख सकते हैं, ठीक है। Thank you so much for watching, bye.